ये बात है सन 1950 के आसपास की। एक 9-10 साल का लड़का अपने घर में खेलते हुए एक धुन गुनगुना रहा था। उसके पिता ने जब सुना तो उन्होंने उस लड़के को पास बुलाकर पूछा कि ये कौन सी फिल्म का गाना है। लड़के ने बड़े ही सहजता से बताया कि फिल्म का नहीं, ये तो उसने खुद ही एक धुन बना ली है और गुनगुना रहा है। 9-10 साल का लड़का। पिता खुद हिंदी और बांग्ला फिल्मों में संगीत निर्देशक थे और उन्हें वो धुन इतनी पसंद आई कि उन्होंने कुछ साल बाद उसे अपनी एक फिल्म में गाने की शक्ल में इस्तेमाल किया। वो पिता थे महान संगीतकार SD Burman. Film का नाम था फंटूश और वो गाना था।
ऐ मेरी टोपी पलट के आ, ना अपने फंटूश को
और वो 9-10 साल का लड़का जो बड़ा होकर फिल्म जगत का एक अद्भुत अवलिया फिल्म संगीतकार कहलाया, उस जीनियस का नाम था RD Burman, या जिसे दुनिया पंचम के नाम से जानती है। पंचम ने जिस दौर में फिल्म छोटे नवाब के साथ पहली बार फिल्म इंडस्ट्री में कदम रखा, वो दौर यकीनन फिल्म इंडस्ट्री का गोल्डन ईरा था। Naushad, Shankar Jaikishan, Madan Mohan, SD Burman, Roshan, OP Nayyar, Salil Chowdhury जैसे कमाल के संगीतकार अपने अद्भुत संगीत से सुरों का जादू बिखेर रहे थे। पंचम को अपने आप को साबित करने में वक्त तो लगा, लेकिन जब उनका वक्त आया तो ऐसे आया कि फिर बड़े बड़े संगीतकार उनके हुनर के सामने नतमस्तक होने लगे। भारतीय फिल्म संगीत के पितामह कहे जाने वाले प्रसिद्ध संगीतकार अनिल विश्वास ने पंचम के बारे में एक बार कहा था,
वो हमारे युग के आखिरी दिया है जो बुझ गया है, मगर उसके जैसा ऑलराउंडर यानी सर्वगुण संपन्न जिसको कहते हैं संगीत में, वैसा और होगा नहीं।
जी।
ये मुझसे छोटा नहीं होता तो मैं उसको प्रणाम कर लेता।
तो ऐसा क्या है RD Burman के संगीत में जो इतना ज़्यादा रेजोनेट करता है हर दौर के लोगों के साथ, इतना ज़्यादा रेलेवेंट है आज भी। पंचम हिंदी फिल्म संगीत में एक नया साउंड, एक नई रिदम, एक नई सेंसिबिलिटी लेकर आया। और आज जहां एक तरफ सब कुछ बदल रहा है, हमारी फिल्में बदल रही है, हमारा म्यूज़िक बदल गया है, खाने पीने से लेकर पहनने तक हमारी पसंद बदल गई है, वह RD Burman का संगीत आज भी कायम है। उसके गाने आज भी उतने ही पसंद किए जाते हैं। वक्त के साथ साथ RD Burman का संगीत और ज़्यादा बड़ा होता जा रहा है, क्योंकि उनका संगीत वक्त से इतना आगे था कि हम आज भी उनके संगीत तक पहुंच ही रहे हैं।
संगीत के इस मुसाफिर का ये सफ़र अभी भी जारी है और यही वजह है कि आज की जनरेशन को भी पंचम के गाने उतने ही पसंद है जितने आज से 40-50 साल पहले के लोगों को पसंद थे। पंचम के गाने की खासियत ये रही है कि सुनने वाला उसे किसी हीरो हीरोइन के लिए या किसी सिंगर के लिए नहीं, बल्कि वो गाना RD Burman का गाना है इसलिए सुनता है। RD Burman के गाने की USP खुद RD Burman ही होता है। किसी हिट गाने के प्रील्यूड या इंटरल्यूड से अक्सर हम लोगों को पता चल जाता है कि ये कौन सा गाना है। पंचम का कमाल ये था कि उसने गाने के किसी म्यूजिक पीस से ही सुनने वाले पहचान जाते थे कि ये पंचम का गाना है। अपने गाने में मानो अपनी एक खास सिग्नेचर छोड़ जाता था वो। किसी झरने से जिस तरह पानी बस बहता ही जाता है, बहता ही जाता है, उसी तरह पंचम का संगीत बहता ही जाता है, खत्म ही नहीं होता है। और कमाल देखिए कि उसने जितना काम किया वो बेहद लापरवाही से किया। मतलब कभी म्यूजिक रूम में किसी ने कोई गलत कॉर्ड बजा दिया तो उसी को पकड़कर पूरा गाना बना दिया, जैसे अमर प्रेम का चिंगारी कोई भड़के। इसके शुरुआत में जो गिटार का एक कॉर्ड बजा है वो असल में गलत लग गया था पंचम के एक म्यूजिशियन से, बस RD ने वो सुना और वहां से ये गाना बन गया। या फिर यूं ही कुछ मिनटों में पूरा गाना कंपोज कर दिया, जैसे 1942 लव स्टोरी का गाना। इसका किस्सा तो ऐसा है कि पहले ये गाना फिल्म में था ही नहीं और RD ने इसकी धुन भी नहीं बनाई थी। अब जब जावेद अख्तर ने ये गाना सजेस्ट किया और एक दिन रिकॉर्डिंग रूम में बैठकर 2-3 घंटों में पूरा गाना लिख भी दिया। पंचम वही बैठे थे, उन्होंने वो लिखा हुआ कागज़ लेकर अपने हारमोनियम पर रखा, गाना पढ़ना शुरू किया, आखिरी लाइन पढ़कर ख़त्म की और गाने लगे। ये वही धुन थी जो हम आज भी सुनते हैं। लेकिन RD का जीनियस सिर्फ इस तरह के किस्से या कहानियों तक नहीं है। हम लोग आज के ज़माने में फ्यूजन म्यूज़िक की बात करते हैं, लेकिन दुनिया का बेहतरीन फ्यूजन म्यूज़िक भारत में बना है और जिसकी मिसाल है पंचम का संगीत, जहाँ एक तरफ आपके वायलिन है, चेलो है, टिम्फनी है, बेस गिटार, इलेक्ट्रिक गिटार है और उसके साथ हिंदुस्तानी संतूर है, सारंगी है। वेस्टर्न और इंडियन क्लासिकल का इतना खूबसूरत ब्लेंड कभी नहीं हुआ जो RD के संगीत में हुआ है। एक ही एल्बम में अगर मतवाले आंखों वाले जैसा वेस्टर्नाइज गाना है जिसमें कैस्टेनेट जैसा इंस्ट्रूमेंट यूज हो रहा है, तो उसी फिल्म में घर आजा घिराई जैसा बिल्कुल इंडियन क्लासिकल बेस्ड गाना भी है।
आजा घिर आए।
Western classical musician David Garrett, जो खुद मोजार्ट और बीथोवेन, बैक जैसे दिग्गज म्यूजिशियंस का म्यूजिक सुनकर बड़ा हुआ है, वो पंचम को मोजार्ट के बराबर का दर्जा देता है।
और RD Burman खुद भी जहां एक तरफ बंगाली लोक संगीत से प्रभावित थे, वहीं उन पर वेस्टर्न, लैटिन और अरबिक म्यूजिक का भी उतना ही गहरा असर था। इसी वजह से कभी कभी कुछ लोग उन पर वेस्टर्न संगीत से धुन उठाने का इल्ज़ाम भी लगाते हैं, लेकिन किसी धुन से इंस्पायर होकर उसे अपनी तरह से इस्तेमाल तो लगभग हर संगीतकार करता है। पंचम ने भी इस तरह के कभी स्वीडिश पॉप ग्रुप से इंस्पायर होकर धुन बनाई, तो कभी पर्शियन म्यूजिक का असर दिखता है उनकी धुनों में। लेकिन उन कंपोजिशन को लेकर उसे पूरी तरह अपना बना लेने में पंचम को महारत हासिल थी। चुरा लिया है इस गाने का मुखड़ा अगर if it's Tuesday it must be Belgium का है, तो इसके अंतरे शुद्ध देसी पंचम के हैं। पंचम ने जिस तरह दुनिया भर के संगीत को अपना कर उसे अपने रंग में ढाला, उसी तरह अलग अलग साउंड्स को अपने गानों में बेहद कमाल के तरीके से इस्तेमाल किया है। इसी चुरा लिया है तुमने गाने में जो प्रील्यूड सुनाई देता है वो टिंकलिंग साउंड पंचम ने चाय के कप और सॉसर से इस्तेमाल करके बनाया था। या फिर पड़ोसन का गाना जिसमें बाल बनाने की एक कंघी को एक रफ सरफेस पर घुमाया गया, या शोले का महबूबा महबूबा गाना जिसमें आरडी ने बियर बोतल में मुंह से फूंक मारकर साउंड क्रिएट किया। अपने संगीत को लेकर पंचम इस कदर कॉन्फिडेंट था कि उसने अलग अलग तरह के एक्सपेरिमेंट्स भी खूब किए। अब एक गाने की रिकॉर्डिंग के वक्त आशा जी के गाने की कुछ लाइंस आरडी ने एक ट्रैक पर आधी छोड़ दी। गुलजार साहब ने जब इसके बारे में उससे पूछा तो उसने हंसकर बस इतना ही कहा कि अब तू देख मैं क्या करता हूँ। जब गाना रिकॉर्ड हुआ तो पता चला कि आशा जी अपनी ही आवाज़ पर आलाप लेकर जो ट्रैक पहले आरडी ने खाली छोड़ा था उस ट्रैक से दूसरी लाइन पर आती। या फिर फिल्म जवानी दीवानी का गाना ले लीजिए,
ये जवानी है दीवानी,
इसका अंतरा तो कहीं ऑफ नोट में शुरू होता है और अगर किसी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के बिना आप इसे शुरू करें तो मुमकिन भी नहीं, लेकिन इससे भी अंतरे की आखिरी लाइन वापस घूमकर मुखड़े के बेस की पर आ ही जाती है।
मुलाकातें करने।
और पंचम ने ये इतनी आसानी से कर लिया, वो क्या सोच कर किया, कैसे किया, ये सिर्फ पंचम जाने। मादल जैसे परक्यूशन इंस्ट्रूमेंट को उसने एक गाने में इतनी खूबसूरती से यूज़ किया है कि वो परकशन ना रहकर ऑलमोस्ट उस गाने की मेलोडी बन जाती है। और यही पागलपन वाला RD Burman जब शुद्ध हिंदुस्तानी रागों पर आधारित गाने बनाता था तो वो लोग जो RD Burman के संगीत को वेस्टर्न होने का दोष देते थे वो लोग भी हैरान हो जाते थे।
रहना बीत जाए।
अमर प्रेम का यह गाना राग तोड़ी और खमास का मिश्रण है। वही आशा जी का फिल्म खूबसूरत का गाना पिया बावरी राग बेहक पर आधारित है।
राग यमन कल्याण पर आधारित बीती ना बिताई रैना हो,
बीती ना बिताई रैना।
या फिर शिवरंजनी पर आधारित मेरे नैना सावन भादो। ऐसे सैकड़ों गाने हैं जो पंचम को फिल्म संगीत का ऑलराउंडर उस्ताद बनाते हैं। हमारी फिल्म इंडस्ट्री बहुत बेरहम है। एक वक्त था कि RD Burman के स्टूडियो के बाहर प्रोड्यूसर्स की लाइन लगा रहती थी, लेकिन फिर 80s के एंड में एक वक्त आया कि उसकी संगीत दी हुई कुछ फिल्में नहीं चली। गाने उसमें भी अच्छे ही थे क्योंकि पंचम खराब काम कर ही नहीं सकता था, लेकिन फिर वही प्रोड्यूसर्स उसे अवॉइड करने लगे। अपने आखिरी वक्त में ये महान संगीतकार पूरी तरह से अकेला पड़ गया था, लेकिन उसका आखिरी दाव अब भी बाकी था और 1942 लव स्टोरी के गानों ने यह साबित कर दिया कि क्यों पंचम को हमारी इंडस्ट्री का सर्वश्रेष्ठ संगीतकार कहा जाता है। लेकिन इस फिल्म की कामयाबी देखने के लिए पंचम इस दुनिया में नहीं था। 54 साल की उम्र में पंचम चला गया, लेकिन अपने पीछे गानों का, संगीत का एक ऐसा खजाना छोड़ गया, एक ऐसा समुंदर छोड़ गया जिसमें हम आज तक एक एक मोती चुन रहे हैं और ये मोती निकलते ही जा रहे हैं, निकलते ही जा रहे हैं, ख़त्म ही नहीं होते। आज के लिए बस इतना ही, और अगर आपको ये एपिसोड पसंद आया तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।
ठळक घडामोडींसाठी Deshonnati NEWS Channel ला सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन प्रेस करा.
मुंबई, Nagpur,
पुणे, मराठवाडा असो का विदर्भ, सामाजिक,
राजकीय, शैक्षणिक क्षेत्र असो का क्रीडा,
सर्वच घडामोडीचे विश्लेषण पाहायला विसरू नका.
फक्त Deshonnati न्यूजवर.